आपका नाम एलन और आकाश दोनों में छपा हुआ है।
उन्होंने मेरे को पैसे दे दिया। मेरे को लगता है टेस्ट का जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है वो टेस्ट का एनालिसिस है।
पेरेंट्स ने आपको डॉक्टर बनने के लिए बोला या फिर आपका मन था डॉक्टर बनने का?
मेरे पेरेंट्स चाहते थे कि मैं सिविल सर्विस में जाऊँ, आईएएस वगैरह बनूँ।
कौन कौन से सफिशिएंट बुक्स हैं जो आ, एक एस्पायरेंट को फॉलो करना चाहिए?
एनसीईआरटी एक तरह से समझो कि वो बाइबल है।
क्या रिलेशनशिप में रह सकते हैं ड्यूरिंग द प्रिपरेशन?
तो मैं कहूँगा never leave that person. But
आप अपना यूट्यूब चैनल कब खोल रहे हैं?
इसमें बहुत ही डीएम आए मेरे को, भैया आपको यूट्यूब पे देखना है।
मैं वेलकम करना चाहता हूं अपने Podcast पे Tathagat Awatar जी को।
थैंक यू, पहले तो बहुत बहुत थैंक यू मुझे uh, इस Podcast में बुलाने के लिए।
तो तथागत से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि तथागत आप अपना एक बार ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे दो।
Hello, myself Tathagat Awatar और मैं uh, बिहार के एक मधुबनी ज़िले से आता हूँ और मैंने इस बार नीट यूजी में ऑल इंडिया रैंक 34 लाया है।
तो तथागत से मैं डायरेक्ट सवाल ही पूछना चाहूँगा, किसी भी अचीवमेंट के लिए सबसे ज़्यादा जानना ये ज़रूरी होता है कि आपने उस जर्नी का शुरुआत कैसे करा।
बेसिकली uh, मैंने अपनी जो जर्नी है वो क्लास ट्वेल्थ से शुरू की नीट के प्रिपरेशन के लिए, uh, क्योंकि एलेवेंथ की प्रिपरेशन जो है वो ऑलरेडी ख़राब हो गई थी। एक्चुअली पूरा ही एलेवेंथ वेस्ट हो गया था कोविड आने की वजह से। तो मैंने अपनी uh, लक्ष्य बैच से जो physics wallah का है उससे मैंने अपनी ट्वेल्थ की प्रिपरेशन शुरू करी और उसके बाद मेरे फर्स्ट अटेम्प्ट में 526 मार्क्स आए। बट uh, मैं मेरे क्योंकि मैंने एक ही साल uh, तैयारी की थी तो मेरे को लगा एक ड्रॉप लेना चाहिए। तो फिर मैंने यकीन बैच ज्वाइन किया physics wallah का, फिर उस साल मेरे 611 आए और फिर उस साल सिलेक्शन हो गया था वैसे, बट फिर मेरे को लगा कि जो मुझे चाहिए शायद वो अभी तक नहीं मिला है, तो फिर मैंने एक और ड्रॉप लिया और फिर फाइनली यहाँ तक मैं पहुँचा।
हम्म। हम्म। और आपको दो ड्रॉप लेने पड़ गए। तो मैं यही जानना चाहूँगा कि आपने ऐसा क्या करा था इम्प्रूवमेंट, क्या आपने इम्प्रूवमेंट करा सेकेंड ड्रॉप?
जो मेन रीज़न था उस इसको उस साल इसको ड्रॉप का वो था कि मैंने टेस्ट को इग्नोर किया था।
हम्म।
जो फुल सिलेबस टेस्ट है जो आ, देने चाहिए थे आ, वो मैंने बहुत ही कम दिए थे, मुश्किल से चार पाँच मैं फुल सिलेबस टेस्ट दे के चला गया था, क्योंकि मेरे को लगता था अगर मॉड्यूल से सवाल हो रहे हैं, आ, किताब बन रहे हैं, क्वेश्चंस हो रहे हैं, तो वो पेपर में भी बन जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा।
अच्छा। हम्म। हाँ, तो एग्जाम हो ही जाएगा।
हाँ, एग्ज़ाम तो हो ही जाएगा, बट वो बाद में रियलाइज़ हुआ कि आपको उस तीन घंटे बीस मिनट के अंदर जो पेपर की आ, पेपर करने की होनी चाहिए वो मेरे में नहीं आया था, पेपर कम देने की वजह से।
हम्म। हम्म।
हम्म।
बट फाइनल ड्रॉप मैंने जब लिया तो उसमें मैंने यही अश्योर किया कि मैं अपने स्पीड एंड एक्यूरेसी को मेंटेन करूँ और मैंने काफ़ी सारे टेस्ट दिए। ऑलमोस्ट मैंने इस, इस साल हंड्रेड टेस्ट दिए, फिर जाके मुझे ये यहाँ तक पहुँचा मैं।
हम्म। मतलब हम ये कह सकते हैं कि टेस्ट सीरीज ही एक ऐसा चीज़ था जो आपको 611 से आज मतलब 720 नंबर पे।
हाँ हाँ, टेस्ट एक बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया जो मेरे को वहाँ से यहाँ तक लेके आया।
हम्म, जैसे आपके सेकेंड ड्रॉप में आपके 611 नंबर बन रहे थे तो आपको तो मेडिकल कॉलेज जो गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के मेडिकल कॉलेज तो आराम से मिल जाते।
हाँ हाँ, कॉलेज तो मिल ही रहे थे।
हम्म, तो आपके पेरेंट्स से कैसे अलाउ कर दिया और या फिर आपने क्या सोचा कि एक बार और ड्रॉप ले ही लेते हैं, मतलब पेरेंट्स अलाउ कर दिया आपको?
अब बेसिकली स्टार्टिंग में तो कोई पेरेंट्स अलाउ नहीं करेगा और ना ही किया था उन्होंने। स्टार्टिंग में तो पेरेंट्स रिलेटिव सब चढ़े हुए थे कि भाई एडमिशन ले लो, कौन कॉलेज छोड़ता है, एमबीबीएस की कॉलेज कोई नहीं छोड़ता। अ, था स्टार्टिंग में था, बट मैं स्टार्टिंग से ही अपने बातों पे रिजिड था कि नहीं यार बहुत मेहनत कर लिया है, दो साल ऑलरेडी मैंने काफ़ी दिया है, बट उस हिसाब से मेरे मन के हिसाब से कॉलेज नहीं मिल रहा था। मेरे को हमेशा लगता था कि I deserve the best college. तो मैंने अ, काफ़ी समझाया पेरेंट्स को जो नहीं मेरे को एक मौका तो चाहिए। वो बोल रहे थे कि क्या होगा अगले साल किसी ने देखा है उससे स्कोर कम ही हो सकता है, कॉलेज ना ही मिले।
हम्म हम्म।
बट मैंने वही उनको समझाया कि कल तो किसी ने नहीं देखा है, कल कुछ भी हो सकता है, कल मैं रहूं या ना रहे, दुनिया रहे या ना रहे।
हाँ कल कुछ भी हो सकता है। हम्म हम्म
तो मैंने उसे समझाया कि सब अच्छा रहेगा, अगर हम मेहनत करेंगे तो कुछ अच्छा ही होगा जीवन में, क्योंकि मेहनत कभी किसी का वेस्ट नहीं जाता है।
हम्म
तो मैंने काफ़ी उन्हें समझाया और फाइनली कन्विंस करने के बाद उन्होंने मुझे मौका दिया और मुझे काफ़ी खुशी है कि मैंने उस चीज़ को उस चीज़ को करके दिखाया।
हम्म हम्म। हाँ, एक डेडिकेशन लेके रखे कि एक गोल बना लिया कि 611 नंबर था, अब मैंने ड्रॉप ले रहा हूँ तो मैं कुछ अच्छा करूंगा।
हाँ, ये एक मैंने सोच लिया था कि अगर ड्रॉप ले रहे हैं तो इस बार कुछ अच्छा तो करना ही है।
आ, इंडिया में मैक्सिमम पेरेंट्स जो होते हैं वो अपने बच्चों को या तो इंजीनियर देखना चाहते हैं या डॉक्टर देखना चाहते हैं। तो क्या आपके पेरेंट्स ने आपको डॉक्टर बनने के लिए बोला या फिर आपका मन था डॉक्टर बनने का?
बेसिकली uh, मेरे पेरेंट्स ने मुझे ऐसा कुछ नहीं बोलना था कि डॉक्टर या इंजीनियर बनना है। और वैसे तो मेरे पेरेंट्स चाहते थे कि मैं सिविल सर्विस में जाऊँ, आईएएस वगैरह बनूँ, बट ये मेरा ही एक था कि मैं डॉक्टर बनूँ।
<laughs>
और ये मेरे बचपन में ही आया, लाइक इसलिए आया था क्योंकि मेरे को ऐसा लगता है कि मुझे लोगों की मदद करके बहुत ही अच्छा लगता है।
हम्म।
पता नहीं जिस दिन मैं लोगों की मदद करता हूँ काफ़ी सुकून सा अंदर से फील होता है।
हम्म।
तो मैंने सोचा कि क्यों ना ऐसा प्रोफेशन को चूज़ किया जाए जहाँ पे आपको ह्यूमन वेलफेयर के लिए अ, काम करने को मिले।
हमेशा लोगों की मदद करने का आपको मौका मिले।
हाँ, मदद करने का मौका मिले और उससे मैं ब्लेस्ड रहूँ। तो इसीलिए मैंने डॉक्टर का प्रोफेशन चूज़ किया।
हम्म।
और साथ ही ये आपको एक अच्छा खासा इनकम का सोर्स देता है और इनकम के साथ ही यहाँ पे जो आपको दुआएं मिलती है वो आप मेज़र नहीं कर सकते हो।
हम्म। हम्म।
उस इनकम के सामने वो दुआएं काफ़ी बहुत ही, हाँ, वो दुआएं बहुत ही ऊपर है उन चीज़ों से।
हम्म। दुआएं मिलती हैं। हम्म। दुआओं के साथ एक ऐसा चीज हो जाता है ना कि डॉक्टर को भगवान का दर्जा माना जाता है, मतलब वो धरती का वो भगवान है। किसी का जीवन दान देने का मतलब होता है कि आप वो भगवान हैं। तो डॉक्टर के लिए तो वैसे भी मेरे दिल में बहुत इज्जत है और होपफुली कि आप डॉक्टर बन रहे हैं। Thank you उसके लिए, आप मेरे घर के पहले डॉक्टर हैं उसके लिए। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक एस्पायरेंट के लाइफ में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम करती है डिस्ट्रैक्शन। वो कभी भी डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, कभी भी पढ़ाई से मन हट गया, कभी भी कभी भी फोन में घुस जाते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन होता है। तो मेरा यही क्वेश्चन है कि how to avoid such distraction.
Basically जहाँ तक बात है डिस्ट्रैक्शन की, तो बाहर भी और अंदर भी दोनों जगह पे डिस्ट्रैक्शन है। ऑनलाइन स्टडीज़ में मुझे लगता है काफ़ी डिस्ट्रैक्शन है और वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म वगैरह है, काफ़ी है।
हम्म। हम्म
बट आपको अ, ये समझना पड़ेगा।
हम्म। इंस्टाग्राम रील्स है।
हाँ हाँ, रील्स वगैरह शॉर्ट्स जो भी है। तो फर्स्ट अगर मेरा यदि सजेशन रहेगा सारे जो भी मेरे एस्पिरेंट सुन रहे हैं यहाँ पे, कि आप सबसे पहले ये अश्योर करो कि आपके फ़ोन में कोई भी इंस्टा, फेसबुक या व्हाट्सएप जैसी चीज़ नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये एक दो साल का बात है, तो आप इतना तो कर ही सकते हो, ये खुद के लिए है।
हम्म। हम्म।
और आप अ, जितना चाहो यूट्यूब्स का भी कम यूज़ करो।
हम्म।
आप हो सके अगर पेड बैचेस में पढ़ते हो तो आप यूट्यूब को डिसेबल करके भी रख सकते हो, क्योंकि आपके वो कोई काम का नहीं है।
हम्म।
और बात रही अगर अ, फिर भी अगर आपको डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, शॉर्ट्स रील पे अगर ध्यान जाता है, तो आप एक चीज़ कर सकते हो। अगर आप मान लो आज पढ़ाई शुरू करने वाले हो सुबह में, तो आप सुबह में या उससे एक दिन पहले रात में एक टू डू लिस्ट बनाओ। टू डू लिस्ट में आप सारे अ, जो भी करने वाले हो उन चीज़ों को मेंशन करो, और वो टू डू लिस्ट इतने कॉम्प्लिकेटेड होने चाहिए कि आपका पूरा दिन उसी में उलझा रहे।
हम्म। हम्म। हाँ।
आपको एक मिनट भी सोचने का, हाँ, एक मिनट भी सोचने का टाइम नहीं मिलना चाहिए कि अरे रील्स क्या है, शॉर्ट्स क्या है, दिमाग में ही नहीं आएगा।
हम्म। उलझा रहे।
अगर आपके पास ऑलरेडी अगर बहुत सारे काम होंगे तो आप ऑलरेडी वो डिस्ट्रैक्शन अपने आप आपके दिमाग से हट जाए।
हम्म। हम्म आपके दिमाग में हमेशा रहेगा कि यार अभी इतना काम बाकी है, अभी एक सब सारा काम करना बाकी है। और जब भी आप टू डू लिस्ट बनाएं तो उसको एक प्रायोरिटी वाइज में अरेंज करें, जो सबसे महत्वपूर्ण काम है उसको पहले रखें, फिर उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद, तो वो अच्छी चीज़ होती है। चलिए, ये तो बहुत अच्छी बात कही आपने। आ, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, कौन कौन से सफिशिएंट बुक्स हैं जो आ, एक एस्पायरेंट को फॉलो करना चाहिए एक एग्जाम को टॉप करने के लिए, एक एग्जाम को बेहतर रैंक लाने के लिए?
अब बेसिकली बुक्स तक की जहाँ तक बात है तो ये कोई बाउंड्री नहीं होता है। कुछ लोग बहुत ही बहुत पढ़ते हैं, काफ़ी सारे बुक सॉल्व करते हैं, कुछ लोग कम ही बुक्स में अपना काम चला लेते हैं।
हम्म। हम्म।
तो बात ये भी है कि आप अ, फिर भी एक मिनिमम कितना होना चाहिए, तो मेरे हिसाब से आप अ, सबसे पहले ये अश्योर करो आप जो भी बुक ले रहे हो उसको पूरा कंप्लीटली फॉलो करना है, मतलब शुरू से अंत तक उन बुक्स को कंप्लीट करना है, ये सबसे पहले एश्योरेंस होनी चाहिए आपकी।
हम्म। हम्म।
और बात रही अगर मैंने भी बहुत सारे ऑलरेडी मेरे दो ड्रॉप लगे तो मैंने भी काफ़ी बुक्स एक्सप्लोर करी है और जो मुझे समझ आया इतने दिनों में, तो आप ये कर सकते हो कि किसी भी इंडिया में जितने भी अच्छे कोचिंग्स हैं उनके मॉड्यूल्स यूज़ करो और उन मॉड्यूल्स को आप अच्छे तरीके से करो और साथ में आपके जो टीचर क्लास नोट्स करवाते हैं उनको करो।
हम्म। हम्म।
वो मैं इस- अ, ये आपको हंड्रेड परसेंट कह सकता हूँ कि वो चीज़ आपके सफिशिएंट होगी, ना कि सेलेक्ट होने के लिए, बल्कि आप उससे ए आर वन तक ले आ सकते
हम्म। एनसीईआरटी पढ़ने से क्या अच्छे मार्क्स या टॉप किया जा सकता है एग्जाम में?
हो। बेसिकली एनसीईआरटी जो बात है तो हम पहले बोलेंगे कि अगर बायो में बात करें या फिर इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक Chemistry वगैरह की बात करें तो एनसीईआरटी एक तरह से समझो कि वो बाइबल है।
हम्म। हम्म।
आपको उसको एकदम से जो करना है, समझना है, रट्टे मारने हैं, जो करना है उसको आप हंड्रेड परसेंट करो।
हम्म।
और बात रही Physics में, तो Physics में तो आपको न्यूमेरिकल बुक सॉल्व करना ही पड़ेगा, ये है।
हम्म।
बट आप अगर बात रही Physics की एनसीईआरटी की रीड करने की, तो मैं कहूँगा कि ये सबके लिए नहीं है।
हम्म।
क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ, क्योंकि अगर आपसे सवाल ही नहीं हो रहे हैं, आप 20-30 क्वेश्चन में अटके पड़े हो, तब वो कोई मतलब नहीं रहता है कि आप एनसीईआरटी पूरा रीड किए जा रहे हो।
हम्म।
हाँ, जो स्टूडेंट ऑलरेडी 40-41 क्वेश्चन सही कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही नेसेसरी हो जाता है कि आप एनसीईआरटी पढ़ो, क्योंकि उससे एक दो सवाल आएंगे वो आपको सही करने हो।
जब हम पढ़ाई करते रहते हैं तो क्लास में सिलेबस बहुत स्पीड से आगे बढ़ती रहती है, पिछले वाले सिलेबस को रिवाइज कैसे करें?
Basically revision itself says revision, मतलब दोबारा देखना है चीज़ों को। अगर हम पीछे की चीज़ों को छोड़ते जाएं तो वो शायद uh, छूट ही जाए, आपके हैबिट में ही नहीं आए।
हम्म।
तो रिवीजन जो है वो आपको ना एक ऐसी चीज़ है जो आपको परफेक्शन की तरफ ले जाता है और आपको सिलेक्शन तक पहुंचाता है।
हम्म।
तो रिवीजन हमको लगता है सबसे मोस्ट, हाँ हाँ, तो रिवीजन जो है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है कि आप चीज़ों को अचीव कर पाओ।
हम्म, practice makes the man perfect.
तो आप रिवीजन के लिए स्ट्रैटेजी रख सकते हो, सब्जेक्ट वाइज डिफरेंट स्ट्रैटेजी वगैरह हो सकते हैं।
हम्म।
लाइक अगर बायो में रिवीजन की बात करें तो आप एनसीईआरटी को थ्रॉली रीड करो बार बार, और जब थ्रॉली रीड करते हो तो चार बार रीड करने के बाद आप एक नोट निकालो और नोट में उन सारे पॉइंट्स को मेंशन करो जो आपसे याद नहीं हो रहे हो या बार बार मिस कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और फिर जब नेक्स्ट टाइम आपको रिवीजन करना हो तो पहले आप उन नोट्स को रिवाइज करो, क्योंकि जो नहीं आ रहे हैं उनको याद करना जरूरत है।
हम्म।
और जो बात रही Physics या न्यूमेरिकल वाले पोर्शन में, तो आप न्यूमेरिकल वाले में पोर्शन में क्या करो, सबसे पहले आप फॉर्मूले रिवाइज करो और फॉर्मूले रिवाइज करने के बाद आप क्या कर सकते हो, उसके सवाल लगाओ।
हम्म।
और मैं आप अपने डेली शेड्यूल, आप ये भी एश्योर करो कि आप अपने डेली शेड्यूल से कुछ घंटे हर चीज़ों के लिए, आधा घंटा या चालीस मिनट हर सब्जेक्ट के लिए पुराना पढ़ पाएँ।
हम्म। हम्म।
ये चीज़ आपको एश्योर करना पड़ेगा, तभी आप आगे बढ़ सकते हो।
हम्म। हम्म, जैसे एक मेरे सर थे, वो हमेशा बताते थे कि Physics के हमेशा सुबह उठ के ना फॉर्मूला को याद करा करो। जिस तरह से हम एक हनुमान चालीसा बनाते हैं, इसी तरह से एक फॉर्मूला का चालीसा होना चाहिए। उसमें सारे फॉर्मूला, चाहे वो Physics का हो चाहे Chemistry का हो या कोई भी इंपॉर्टेंट चीज़ हो, एक डायरी में आपका रहना चाहिए, जिसे आप प्रत्येक दिन, मेरे सर बोलते थे कि डेली सुबह उठ के उसको एज अ हनुमान चालीसा पढ़ना है। तो ये आपको बहुत हेल्प कर सकता है एक रिवाइज करने के लिए, बहुत इम्पैक्टफुल होता है ये चीज़ें। तो मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन यही है कि जितने भी neet एस्पायरेंट्स हैं, बायो के स्टूडेंट्स हैं, उनको ऐसा लगता है कि वो चीज़ें रटने में बहुत अच्छा है, लेकिन जब उन्हें सवाल बनाने के लिए देते हैं तो वो थोड़ा सा डिफिकल्टी फील करते हैं इन जैसे कि Physics जैसे न्यूमेरिकल्स में, तो उन चीज़ों को कैसे डील किया जा सके?
बेसिकली जो neet एस्पिरेंट को एक फोबिया सा रहता है Physics को लेके, वो आपको पहले तो आपको ना कॉन्फिडेंट होना पड़ेगा Physics को लेके, जो मेरे को ये आएगा।
हम्म,
अगर आप जिद्दी नहीं बनोगे, उसको छोड़ दोगे तो नहीं होगा।
हम्म,
बात रही न्यूमेरिकल ना सॉल्व होने की वजह से, तो आप सॉल्व ही नहीं करते हो, इसीलिए सॉल्व नहीं होता है, सीधी सी बात है।
हम्म,
अगर आप सोचते हो कि हाँ, आप सोचते हो कि न्यूमेरिकल मेरे को बनने लगेंगे तब मैं शुरू करूंगा बनाना, ऐसा थोड़ी होता है।
हम्म। पहले करना चाहिए तभी तो होगा।
आप पहले शुरू करो बनाना, आपसे बनने लगेंगे।
हम्म,
और मैं एक छोटी टिप्स बताता हूँ आपको, यदि न्यूमेरिकल पोर्शन अच्छा करना है तो सीधी बात है कि आप Physics की क्लास या फिजिकल Chemistry के क्लास में पूरे अटेंशन के साथ लेक्चर देखो।
हम्म,
लेक्चर फिनिश होने के बाद आपको जो भी पढ़ाया गया सेम डे में करना है, आपको लेक्चर जो भी पढ़ाया गया उन सारे चीज़ों को रिवाइज करो और क्लास में जो भी क्वेश्चन कराए सर ने उसको खुद से करने का कोशिश करो।
हम्म,
अगर वो क्वेश्चन आपसे नहीं हो रहे हैं तो फिर से आप लेक्चर वाले पोर्शन पे जाओ और फिर वो देखो कि आखिर मेरे से क्यों नहीं हुआ, सर ने कैसे सोचा, और उन चीज़ों को करो।
हम्म, हम्म।
अगर आपको वो लेक्चर के क्वेश्चन बनने लगेंगे फिर आप से डीपीपी सॉल्व हो जाएंगे। अगर इतना आप कर लोगे उसके बाद आप कोई भी मॉड्यूल्स, कोई भी बुक सॉल्व करोगे तो सत्तर अस्सी परसेंट सवाल आराम से बना लोगे। और बात रही बीस तीस परसेंट सवाल की, तो वो आपको सीखने हैं, उसको बार बार रिवाइज करो, वो हो जाएंगे। सिंपल सी बात है।
जैसा कि आपने पहले बताया था कि टेस्ट सीरीज बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहता है, तो मैं आपसे यही पूछना चाहूँगा कि ऑनलाइन या ऑफलाइन, तो दोनों में से कौन सा टेस्ट सीरीज बेहतर होता है?
अगर बात आती है पढ़ने की, जो ऑनलाइन बेस्ड है या ऑफलाइन बेस्ड है, तो मैं कहूँगा कि दोनों ही बेस्ट हैं। अगर आप अपने कंफर्ट के हिसाब से कर सकते हो।
हम्म,
अगर आपको लगता है, क्योंकि ऑनलाइन आपको ये कभी लगे कि ऑनलाइन से सिलेक्शन नहीं हो सकता है, तो मैं इसका खुद आंसर हूँ इन इस क्वेश्चन का कि ऑनलाइन से सिलेक्शन ही नहीं, बट आप ऑल इंडिया रैंक वन ला सकते हो। तो ये मैटर ही नहीं करता आप कहाँ से पढ़ रहे हो, ये आप ऑनलाइन पढ़ो, ऑफलाइन पढ़ो, सिलेक्शन ले लोगे।
हम्म,
बट जब ये बात आती है टेस्ट सीरीज पे, तो मैं आपको कहूँगा कि offline test series is best. मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ कि आपका पेपर जो है वो ऑफलाइन होने वाला है।
हम्म।
आपकी पढ़ाई कैसे चलती है मैटर नहीं करता, बट आपका टेस्ट ओएमआर पे पेन पेपर मोड में होगा।
हम्म। हम्म।
तो अगर आपके आसपास अगर ऑफलाइन टेस्ट सीरीज अवेलेबल है तो आप उनको ही ज्वाइन करो, वो आपके लिए बेहतर होगा। बट अगर आप ऐसी जगह पर रह रहे हो जहाँ पे आपको आ, कोई ऑफलाइन की सुविधा नहीं है, फिर भी जो भी ऑनलाइन टेस्ट है उसको आप ऑफलाइन मोड में दिया करो। इसके लिए आप कर सकते हो ओएमआर को प्रिंट कर लो और एक टाइम फिक्स करो तीन घंटे बीस मिनट, और उसके अंदर में आप पेपर क्वेश्चन देखो, सॉल्व करो, ओएमआर फिल करो और तीन घंटा बीस मिनट के अंदर में पेपर को फिनिश करो।
और ऑफलाइन टेस्ट सीरीज देने से ये भी फायदा होगा कि पहली बार में टेस्ट दोगे तो आपके बहुत ज़्यादा घबराहट होगा, तो आपको वो डर भी धीरे धीरे कम होता जाएगा। हाँ, जो बच्चे टेस्ट सीरीज देते हैं उन्हें सबसे ज़्यादा डिफिकल्टी होता है उन टेस्ट सीरीज को एनालिसिस करने में। क्या एक बेहतर अप्रोच हो सकता है उस टेस्ट सीरीज को एनालिसिस के लिए?
मेरे को लगता है टेस्ट का जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है वो टेस्ट का एनालिसिस है। अगर आप टेस्ट देने के बाद अगर टेस्ट का एनालिसिस कर नहीं करते हो तो फिर मतलब ही नहीं है कोई टेस्ट देने का, क्योंकि टेस्ट में जो सवाल आपको हुए वो तो ऑलरेडी हो रहे थे, तो वो तो कभी भी होंगे।
हम्म। हम्म।
बट मोर इम्पोर्टेंट है कि आपने किनको गलत किया है और कौन सा आपसे नहीं हुआ, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
हम्म। हम्म।
आप इसके लिए क्या कर सकते हो, मैंने क्या किया था, एक मैंने नोटबुक लिया था, उस नोटबुक को आप थ्री पार्ट में बांट देना है, Physics, Chemistry एंड बायो के लिए। पहले आप उनमें इंक्लूड करो वो क्वेश्चन जो आपने गलत करे, और मैं तो कहूँगा आप उन जो गलत क्वेश्चन है आप उनके नीचे लिख भी दिया करो कि ये किस वजह से हुए, आखिर फॉर्मूला गलत लगाया, कंसेप्ट गलत लगाया, या फिर मैंने आ, कोई सिली मिस्टेक कर दी, कैलकुलेशन मिस्टेक कर दी, वो लिख दो।
हम्म।
तो आपको याद रहेगा कि ऐसा जब क्वेश्चन आए तो हमें आ, गलत नहीं करना। लाइक कभी कभी होता है, कभी हमें पूछ देते temperature change to, change by, तो आप लिख दो कि चेंज टू में याद रखना है, चेंज बाय में याद रखना है, इससे आपको एक हाँ एक याद रहेगा।
हम्म। चेंज बाय में। हम्म।
और उसके बाद आप वो इंक्लूड करो जो आपसे नहीं हुए, उनको सीख लो और आप ट्राई करो जब नेक्स्ट टेस्ट हो उससे पहले आप उस कॉपी को रिवाइज करो, या फिर जब भी आपको मौका मिले, संडे को मौका मिले, जब भी छुट्टी हो, आप उन चीज़ों को रिवाइज करा करो, जिससे आपके कंसेप्ट और अलग-अलग सवाल को करने के आ, सवाल पे कमांड्स भरेंगे और आपका स्किल्स बेहतर होगा क्वेश्चन को सॉल्व करने का।
हम्म। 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 मेरा ये मानना है कि जो बच्चे जितना ज़्यादा मिस्टेक करते हैं वो उतना ज़्यादा सीखते हैं, बशर्ते उन मिस्टेक्स को आप अगली बार नहीं करोगे। तो मेरा यही क्वेश्चन रहेगा कि जो बच्चे neet में मतलब उनको फर्स्ट अपीयरिंग में नहीं निकला, जो बच्चे ड्रॉप लेना चाहते हैं तो उनको क्या स्ट्रैटेजी बनाकर ड्रॉप लेना चाहिए, किन बच्चों को ड्रॉप लेना चाहिए और किस तरह का ड्रॉप लेना चाहिए?
बात रही अगर ड्रॉप लेने की, तो ड्रॉप ईयर में जो स्ट्रैटेजी होना चाहिए वो डिफरेंट लोगों का डिफरेंट होना चाहिए। अगर हम बात करें 500 साढ़े पाँच सौ से नीचे जिसके स्कोर है उनको आ, मेरे हिसाब से 300 400 वाले स्कोरर को फुल लेक्चर देखने चाहिए और लेक्चर देख के नोट्स करने चाहिए, फिर आप सवाल लगाओ, सेम प्रोसीजर जैसे हर कोई करता है।
हम्म। हम्म।
बट जिसके भी साढ़े पाँच सौ से ऊपर है या छः सौ के करीब मार्क्स है या जिसको छः सौ के थोड़े भी ऊपर है, वो आप ट्राई करो कि आप सारे लेक्चर्स नहीं देखो, क्योंकि आप अगर सारे लेक्चर देख रहे हो तो वो टोटली वेस्टेज ऑफ टाइम है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप देखो आपके वीक पॉइंट कौन से हैं।
हम्म।
ऐसे लोगों के मोस्टली बायो अच्छे होते हैं, तो आप ट्राई करो कि बायो एनसीईआरटी को बार बार रिवाइज करें, उससे कंसेप्ट को स्ट्रॉन्ग करें, और Physics Chemistry में उनके ही लेक्चर देखो जिनके आपको नहीं आते हैं, जिसके कंसेप्ट में प्रॉब्लम है।
हम्म।
आप फिर से वही यूनिट डायमेंशन में लेके बैठे हो, वन डी लेके बैठे हो, कोई मतलब नहीं है बार बार उन चीज़ों को देखने का।
हम्म। हम्म।
उनको सवाल लगाओ, आगे बढ़ो, सीधी बात है।
हम्म।
तो आप सारे लेक्चर देखने के टाइम वेस्ट मत करो और ज़्यादा से ज़्यादा आप टेस्ट की प्रैक्टिस करो जो आपको रियल रियली आपको एग्जाम में वो फ्रूटफुलनेस दिखाएगा, जो आपको काम आने वाला है वो आपकी प्रैक्टिस, वो एक्यूरेसी और वो स्पीड ही आने वाली है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यही है जो आई थिंक हर एक एस्पायरेंट्स के लिए जो अलग अलग फील्ड में एस्पायरेंट्स है उन सभी का एक हमेशा ये डॉट रहता है कि क्या रिलेशनशिप में रह सकते हैं ड्यूरिंग द प्रिपरेशन।
बेसिकली जो मैं uh, पहले कहना चाहूँगा इस बारे में कि first you have to understand the meaning of relationship. आपके मम्मी पापा भी आपके रिलेशन में, बट वो आपको हमेशा मोटिवेट करते हैं, हमेशा आपके इम्प्रूवमेंट में लगे रहते हैं कि इस बच्चे का अच्छा करे, अपने लाइफ में ऊंचे से ऊंचे जगह पे पहुंचे, इनकरेज करते हैं।
हम्म। हम्म। इनकरेज करते हैं,
बट अगर अ, अगर ऐसे आपका कोई रिलेशन है, ऐसा अगर आपका रिलेशनशिप है जो आपको हमेशा इम्प्रूव करता है, हमेशा मोटिवेट करता है अपने ड्रीम के लिए, तो मैं कहूँगा never leave that person. But अगर आपका रिलेशनशिप आपके लिए डिस्ट्रैक्शन है, जो आपको उस जगह पे पहुंचने से रोक रहा है, आपके लिए डिस्ट्रैक्शन बना पड़ा है, तो मैं कहूँगा लीव दैट पर्सन नो, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और अगर आपको लगता है कि आपका प्यार इतना ही सच्चा होगा तो वो तो आपका एग्जाम के बाद भी वेट करेंगे, बट ये neet वाला प्रिपरेशन फेज दोबारा आपके पास आने वाला नहीं है।
हम्म।
तो सो आप एक बार मौका तो दो, लोगों को भी मौका दो कि पहचान में आए भाई कौन अपना है या पराया।
हम्म कौन रह रहा है अपने साथ, कौन चला जा रहा है।
हाँ।
आज आपको लाखों एस्पायरेंट्स देखते हैं, आपसे इंस्पायर होते हैं, आपको फॉलो भी करते हैं। उनके मन में आपके प्रति कुछ सवाल है, कुछ डॉट है, तो मैं उनके सवाल कुछ पूछना चाहूंगा। तो पहला सवाल है, आपका टेंथ और ट्वेल्थ में कितना परसेंट मार्क्स था?
बेसिकली टेंथ में मेरे ज़्यादा नहीं एटी सिक्स परसेंट थे और ट्वेल्थ में भी कुछ खास नहीं एटी एट पॉइंट टू आए थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपका नाम एलन और आकाश दोनों में छपा हुआ है, तो आप एक्चुअली में कहाँ से पढ़े थे और कैसे पढ़े थे?
Uh, ये काफ़ी सारे लोगों को कन्फ्यूज़न होता है, तो टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं बता दूं कि मेरी पढ़ाई पूरी ऑनलाइन हुई है और मैंने pw ऑनलाइन से ही किया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और बात जो बाकी आप फ़ोटो छापने की बात है, तो मैंने ऑलरेडी बहुत बार मेंशन किया है कि मैंने डिफरेंट कोचिंग के टेस्ट सीरीज लिए थे, जैसे कि मेजर टेस्ट सीरीज एलन का दे रहा था, फाइनल टेस्ट सीरीज दिया था मैंने आकाश का, और एक बीटीएस दिया था मोशन का जो मेरे को फ्री में मिला था लास्ट ईयर के स्कोर के हिसाब से।
हम्म। हम्म।
दैट्स इसीलिए वो छापते हैं, ऐसा नहीं कि मैं वहाँ से पढ़ा हूँ या उन्होंने मेरे को पैसे दे दिया, ऐसा कुछ ही नहीं।
हम्म। हम्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्या आप पीसीएमबी स्टूडेंट थे?
आ, ये काफ़ी कंफ्यूजन रहता है लोगों को कि मैं पीसीएमबी था, क्योंकि वो मेरे जेई का रिजल्ट देखते हैं। तो मैं बता दूं आ, कि मैं पीसीबी स्टूडेंट था।
हम्म।
एक पीसीबी स्टूडेंट भी जेई के जेई का पेपर दे सकता है, बट वो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा बस।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आप कितने आवर्स पढ़ते और आपका डेली का शेड्यूल क्या रहता था?
बेसिकली uh, लोगों को काफ़ी जानने में इच्छा रहता है कि भाई टॉपर्स कितने आवर्स पढ़ते हैं, कितने घंटे पढ़ते हैं। तो मैं कहूँगा कि आप क्वांटिटी ऑफ आवर्स को मत ध्यान में रखो, क्वालिटी मैटर करता है।
हम्म। हम्म।
तो आ, मेरा जो था वो मैं छः घंटे की क्लासेस होती थी और उसके बाद छः सात घंटे, ऑलमोस्ट छः घंटे मैं सेल्फ स्टडी करता था। और बात रही जहाँ तक रूटीन की, तो मैं आ, सुबह उठना प्रेफर करता था। पहले मैं लेट नाइट पढ़ता था, बट धीरे धीरे लगा कि नहीं सुबह ही अच्छा है, उस पर थोड़ा मूड भी फ्रेश रहता है और बॉडी का मेटाबॉलिज्म भी सही चलता है।
हम्म। हम्म।
तो उस हिसाब से मैं साढ़े पाँच बजे उठ जाता था और उसके बाद मैं सात बजे के करीब बैठता था पढ़ने के लिए, और फिर एक डेढ़ घंटा पढ़ता था। फिर नौ से क्लास होती थी, क्लास होते होते चार बज जाते थे। फिर मैं पाँच से सेल्फ स्टडी के लिए बैठता था और ग्यारह बजे तक पढ़ता था। उसमें खाना वाना एडजस्ट कर लो, उस हिसाब से फिर ग्यारह बजे मैं सो जाता
एक लास्ट क्वेश्चन है जो मैक्सिमम लोग पूछते रहते हैं, हमेशा पूछते रहते हैं कि आप अपना यूट्यूब चैनल कब खोल रहे हैं?
था। ये सच में बहुत ही डीएम आए मेरे को, भैया आपको यूट्यूब पे देखना है, आप कब आ रहे हो, ऐसा वैसा।
हम्म।
तो मैं थोड़ा सा लेट कर दिया क्योंकि neet का जो भी थोड़ा सा बाहर चल रहा था उसके लिए, बट uh, मैं बहुत जल्द आ रहा हूँ यूट्यूब पे और मैं uh, अपने चैनल का लिंक यहाँ पे नीचे पिन करवा दूँगा, आप वहाँ से मेरे से कनेक्ट हो जाना और आने वाले टाइम में आपको uh, काफ़ी सारे वीडियोस दिखेंगे उस पर।
हम्म। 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 हम्म।
और मैं एक चीज़ आपसे श्योर करता हूँ कि वो वीडियोस काफ़ी ही अच्छे होंगे।
हम्म।
लाइक like, ऐसा नहीं होगा कि कुछ भी दिखाया जा रहा है, ख्याली पुलाव बनाया जा रहा है कि दो महीने में neet क्रैक करो, ऐसा कुछ भी नहीं मिलेगा। क्योंकि एज अ neet एस्पिरेंट मुझे भी एक टाइम पे लगता था कि काफ़ी अजीब अजीब से कंटेंट रहते हैं, तो आपको काफ़ी ऑथेंटिक कंटेंट मिलेगा, ये मेरा एक वादा है आपसे।
हम्म। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में आपको भाई के चैनल का लिंक मिल जाएगा, तो आप मेक श्योर कि आप उनके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखें। एक लास्ट मैसेज दे दीजिए अपकमिंग फ्यूचर डॉक्टर्स के लिए।
जो मेरा लास्ट मैसेज रहेगा सारे neet एस्पिरेंट और फ्यूचर डॉक्टर्स को कि यही आप मेहनत करते रहो, मेहनत के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है यहाँ तक पहुँचने का।
हम्म।
अ, क्योंकि लाइफ में हमेशा दो ऑप्शंस रहते हैं इंसान के पास, मेहनत या मजदूरी।
हम्म।
अ, मेहनत इंसान को दीक्षा से करता है और मजदूरी इंसान को वक्त कराती है, और जो मजदूरी होता है वो काफ़ी ही पेनफुल होता है मेहनत के आगे। इसीलिए आप ट्राई करो कि मजदूरी से बचने के लिए मेहनत ज़रूर करते रहें।
बहुत अच्छा लगा Tathagat आपसे बात करके, आप मेरे चैनल पर आए।
Thank you, thank you so much मुझे इस Podcast में बुलाने के लिए। और ये बेसिकली मेरा फर्स्ट Podcast था आफ्टर neet के रिजल्ट के, और मुझे काफ़ी खुशी हो रहा है कि मैं अपने भाई के चैनल पे ये Podcast दे रहा हूँ। Thank you, thank you so much.
Thank you Tathagat podcast में आने के लिए। आपसे बात करके सच में बहुत अच्छा लगा। आज बच्चों को भी बहुत कुछ जानने को मिला हो जो बच्चे भाई को फॉलो करते हैं। जाते जाते मैं बस यही कहना चाहूंगा कि आपको हर एक सक्सेस मिलेगी, आपका चाहा हुआ वो हर एक चीज मिलेगा जब आप उस चीज के पीछे हार्डवर्क करोगे, कंसिस्टेंट रहोगे और पैशंस रखोगे। सबसे पहले घबराना नहीं है। विश्व की पुकार है ये, भागवत का सार है कि युद्ध ही तो वीर का प्रमाण है। कौरवों की भीड़ हो या पांडवों का नीर हो, जो लड़ सका है वो ही तो महान है। इस वीडियो में बस इतना ही। बहुत जल्द मुलाकात होगी किसी दिन किसी और वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।